अगर चाइनीज़ क्यूजिन की बात करें तो चिकन चिल्ली ही मेरा फेवरेट है, लेकिन इसे बनाना उतना ही मुश्किल काम है। एक्चुअली इसे बनाना भी मुश्किल नहीं है, मुश्किल है इसकी कटिंग चॉपिंग करना। मतलब बनाने में जितना टाइम नहीं लगता ना, उससे ज़्यादा टाइम लग जाता है कटिंग चॉपिंग करने में। कोई बात नहीं, अगर इतना टेस्टी खाना है तो थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो देखो, इसे बनाने के लिए तीन चार सब्ज़ियाँ ले लेनी है, जैसे शिमला मिर्च, प्याज। शिमला मिर्च और प्याज को तो इसी तरह से काटना है। फिर प्याज इस तरह से काट के डाल देंगे हरी मिर्च। अब देखो, मैंने तो बहुत सारा हरी मिर्च ले लिया है, लेकिन आप अपने टेस्ट के हिसाब से लेना। और हरी मिर्च को काटने के बाद ले लिया है अदरक। अदरक को तो जितना बारीक काट सकते हो उतना बारीक काट लेना। और अदरक ज़्यादा भी नहीं लेना है, आधा चम्मच काफ़ी रहेगा। फिर अदरक को बारीक बारीक काटने के बाद ले लिया लहसुन, और लहसुन को भी अदरक की तरह एकदम बारीक ही काट लेंगे। और मैं बारीक कटा हुआ लहसुन ले लूंगा लगभग एक चम्मच। देखो, सब्जियां तो इतनी काटनी थी, लेकिन अभी और भी तैयारी बाकी है। तो एक बर्तन ले लो और मैदा डाल दो आधा कप, और मैदा के साथ चार बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल दे रहा हूँ। फिर आधा छोटे चम्मच नमक भी डाल दे रहा हूँ और चिकन। चिकन मैंने ज़्यादा नहीं, एक पाव लिया है, और साथ में पानी। अब पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला लो। लेकिन यार एक चीज़ तो इसमें मैं डालना भूल ही गया, अंडे में डालना भूल ही गया था, तो अंडे भी डाल के इसे अच्छी तरह से मिला लेना। अब इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दो। फिर आधे घंटे बाद कढ़ाई में तेल भर दो और तेल को कर लो अच्छी तरह से गर्म। तेल गर्म करके डाल दो चिकन जिसे मैरिनेट किया था। फिर मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से पकने दो। देखो, बोनलेस पीस पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लेता, तो इसे ज़्यादा नहीं, चार से पाँच मिनट में ये अच्छी तरह से पक जाएगा। तो बीच बीच में अलट पलट के इसे अच्छी तरह से पका लो और निकाल लो। फिर चिकन निकालने के बाद अब ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ दो से तीन मिनट का काम बचा है। तो अब ले लेंगे वोक या फिर कढ़ाई या जो भी आपके पास है। फिर उसमें डाल देंगे तेल, बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च। तीनों को ही अच्छी तरह से पकने देंगे। फिर इन तीनों को ही पकाने के बाद सब्जियां डाल देंगे। सब्जियों में ज़्यादा नहीं, वो जो प्याज शिमला मिर्च काटे थे वही डालेंगे। फिर प्याज शिमला मिर्च डालने के बाद इसे भी अच्छी तरह से पका लेंगे और अपना गैस का फ्लेम तो तेज़ ही रखना। फिर सब्जियां जब 60 से 70 परसेंट पक जाए तब इसमें डाल देंगे बाकी चीज़ें। तो देखो, मैंने ले लिया है दो से तीन बड़े चम्मच चिली सॉस। फिर चिली सॉस डालकर इसे एक बार ना अच्छी तरह से मिला लो। और चिली सॉस मिलाने के बाद मैं इसमें डाल दे रहा हूँ सोया सॉस। सोया सॉस भी ज़्यादा नहीं, एक से डेढ़ छोटे चम्मच डाल देना। फिर सोया सॉस को भी अच्छी तरह से मिला लो। उसके बाद इसमें डाल दो पानी। पानी मैंने ज़्यादा नहीं, आधा कप डाला है। फिर पानी को कर लो मिक्स और इसमें उबाल आने का वेट करो। उसके बाद इसमें डाल दो नमक, काली मिर्च पाउडर और कॉर्नफ्लावर का स्लरी दो बड़े चम्मच। फिर इसे दोबारा अच्छी तरह से मिला लो। फिर इसे मिलाने के बाद जो हमने चिकन फ्राई किया था वो डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब तो समझ लो काम हो ही गया है, बस एक दो चीज़ और डालनी है। पर उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके वो कर लो। फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स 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 करने के बाद इसमें डाल दे रहा हूँ मैं कांदे के पत्ते, और कांदे के पत्ते डालकर इसे दोबारा अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, और नेक्स्ट रेसिपी आपको कौन सी चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताना।